नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate D.P.Pandey और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे बुलिंग पे और ख़ासकर साइबर बुलिंग पे जानेंगे कि साइबर बुलिंग क्या है। बुलिंग का मतलब दोस्तों बदमाशी से होता है कि बदमाशी कैसे कैसे कहाँ कहाँ की जाती है। जैसा कि आपने देखा होगा, कोई बच्चा होता है जो बुलिंग करता है गली में, मोहल्ले में, सड़क पर, स्कूल में, तो वो अपने से छोटे बच्चे को, अपने से कमज़ोर बच्चे को, जो शरीर से मजबूत बच्चा होता है वो अपने से छोटे को, अपने से कमज़ोर को दबाता है, उसके साथ बदमाशी करता है, उसको चिढ़ाने का काम करता है, उसको जो चीज़ उसे बुरा लगती है वो उसके साथ बिहेव करता है, उसके नाम बिगाड़ के उसे परेशान करता है, तो उसको थोड़ा नीचा दिखाता है उस बच्चे को। तो ये तो बुलिंग होती है। लेकिन साइबर बुलिंग क्या है? साइबर बुलिंग में कोई बच्चा ही शिकार नहीं होता है, इसमें बड़े भी शिकार हो जाते हैं और इसमें लिप्त होने वाले बड़े भी हैं, छोटे भी हैं। ये एक बुरी आदत है जो किसी को भी पकड़ सकती है, लत होती है, या पकड़ ली तो चलती है। इसको जानने के लिए हम ये जानेंगे कि ये साइबर बुलिंग जो है ये कौन सा अपराध है और इसमें क्या हो सकता है, कितना कारावास हो सकता है, कितना जुर्माना हो सकता है। तो दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो साइबर बुलिंग यानी इंटरनेट, कंप्यूटर, मोबाइल, टेक्नोलॉजी और बुलिंग का मतलब परेशान करना, भयभीत करना, डरा धमका कर काम कराना, यानी सोशल मीडिया पर किसी को जानबूझकर परेशान करने, धमकाने वाले मैसेज, कमेंट्स, इमेज, वीडियो भेजकर किसी को जानबूझकर परेशान किया जा रहा है तो वो बुलिंग किया जा रहा है और बुलिंग अपराध है। इंटरनेट या मोबाइल तकनीक का उपयोग करना और धमकाने के उद्देश्य से किसी व्यक्ति को उसके text message, email, social media platform या वेब पेज, चैट रूम आदि कहीं भी ऐसा किया जा रहा है तो साइबर बुलिंग में आता है। अब इसको उन लोगों के लिए सोचना चाहिए कि जो लोग ऐसा कर रहे हैं तो वो कुछ गलतफहमी में भी रहते हैं। वो जो गलत कर रहे हैं वो ये सोच रहे हों कि उन्हें कोई नहीं जान रहा है। मसलन ऐसे कि वो कोई लड़का होता है, लड़की का फ़ोटो लगा लेता है और लोगों को कमेंट्स भेजता है, कमेंट करता है, गंदे, अश्लील, पोर्नोग्राफी, ये सारी चीज़ें अगर भेज रहा है, उसको लग रहा है कि लोग जानेंगे कोई लड़की भेज रही है, क्योंकि उसने क्या किया है, लड़का है लेकिन लड़की का फ़ोटो लगाया हुआ है। वैसे अगर कोई लड़की है और लड़के का फ़ोटो लगा कर रही है, या मेल फीमेल दोनों में से कोई नाम तो लड़की या लड़के का लिखा हुआ है, लेकिन फ़ोटो कोई फूल वगैरह का लगाया है और ऐसा वो कर रहा है तो वो अपराध कर रहा है। वो गलतफहमी में न रहे कि उसे कोई नहीं जानता। वो सारी चीज़ें जानी जा सकती हैं, बहुत आसानी से जानी जा सकती हैं। वो कुछ भी लाइक कर रहा है, उसे मिटा रहा है, कमेंट कर रहा है, फिर उसे डिलीट कर रहा है, तो वो सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें एक जगह कलेक्ट हो रही हैं, आप पकड़े जा सकते हैं। कौन सा मैसेज आपने डिलीट किया, कब डिलीट किया, किस डिवाइस से किया, ये सब कुछ सर्वर पे जाके सेव हो रहा है, जिसका डिजिटल फुटप्रिंट तैयार हो रहा है। यदि ऐसा कर रहे हैं तो ये अपराध है जो it act के धारा सड़सठ का अपराध है, जिसमें किसी के फ़ोटो को अश्लील बना के या इस तरह का कुछ करके उसे भेजना, ये it act का सड़सठ में अपराध है, सड़सठ आई सी एक्ट में अपराध है, जिसमें तीन साल का कारावास है और पाँच लाख तक का जुर्माना हो सकता है। यदि किसी को गाली गलौज दे रहे हैं सोशल मीडिया पे या कंप्यूटर इंटरनेट के माध्यम से, मैसेज, ईमेल, वेब पे जैसे भी, और किसी की निजी तस्वीर को सार्वजनिक कर रहे हैं बिना उसकी अनुमति के, तो उसकी प्राइवेसी को भंग कर रहे हैं, तो इसमें ये भी अपराध है जो छाछठ ई का अपराध है it act का, जिसमें तीन साल की सज़ा है और तीन लाख तक का जुर्माना है। अब ये नहीं कि किसी ने फेसबुक पे अपनी फ़ोटो डाली और आपने उसे कमेंट किया। कमेंट ये भी हो सकता है कि मान लीजिए किसी ने फ़ोटो डाला या गाना गाया और गाना गाने के बाद उसको उसने डाल दिया उस पर, अब आपको अच्छा नहीं लगा मान लीजिए, या उसका स्वर अच्छा नहीं लगा, तो आप ये बोल सकते हैं कि आप अच्छा गा रहे हैं लेकिन आपके स्वर अच्छे नहीं हैं और थोड़ा और सुधार करने की ज़रूरत है, तो ये आलोचना हुई, ये अपराध नहीं हुआ। लेकिन यदि उसने आपको, आपने उसको गाली दे दिया कि आपने तूने ऐसे कैसे गा दिया, कैसे गा सकते हो, बेकार है, मतलब बहुत सारे गंदे वर्ड बोलते हैं, तो ये it act में अपराध माना जाएगा, इसमें सज़ा का प्रावधान है। और अब आईपीसी का कौन सा सेक्शन लागू होता है अगर सोशल मीडिया पे ऐसा कुछ किया जाता है तो? यदि किसी व्यक्ति को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है और इस तरह का अश्लील कमेंट के माध्यम से यानी सोशल मीडिया पे किया जा रहा है, इंटरनेट, फेसबुक यानी टेक्नोलॉजी के दुनिया में किया जा रहा है, तो उसमें दो साल की सज़ा का प्रावधान है जो आईपीसी की धारा 507 के अंतर्गत आता है।
तो इससे बचे रहने की ज़रूरत है। जिन्हें जानकारी नहीं है वो जान लें कि ये अपराध है, इसमें आप बच नहीं सकते। आप जो कर रहे हैं उसके सारे सब कुछ की खबर है, आप भ्रम में मत रहिए। दूसरा, जो लोग इसके शिकार हैं वो कोशिश करें कि इनसे दूर रहें और यदि कोई कमेंट उनके उन पे किया जा रहा है तो उस कमेंट को सबसे पहला काम करें कि उनसे उलझे न, सीधे सीधे उसको डिलीट कर दें। और डिलीट करने के बाद अगर फेसबुक पे है तो उसे ब्लॉक कर दें, अगर यूट्यूब पे ऐसा कोई कमेंट है तो उसे भी रिपोर्ट कर दें ताकि वो हमेशा के लिए ब्लॉक हो जाए। तो इस तरह का करने की ज़रूरत है और इससे बचने की ज़रूरत है। ये साइबर अपराध उतना ही खतरनाक है आपकी भौतिक दुनिया में जो आप देख रहे हैं, जो आपके आसपास हो रहा है, उससे भी कहीं ज़्यादा खतरनाक है। इसमें सतर्कता रहने की ज़रूरत है। उसके बावजूद भी अगर आपको लग रहा है कि कोई वाकई आपको टॉर्चर कर रहा है, परेशान कर रहा है, तो आप किसी भी थाने में, नज़दीकी पुलिस स्टेशन में जाके उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करा सकते हैं। दोस्तों, आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी।